अब सभी का स्वागत है पी एस्टेडी में आज हम बात करेंगे आरेस 2019 की जैसे की बात चल रही है कि 2019 की भरती आने की जांसेद है इस बार 2013 के बाद 2016 आई थी 2016 के बाद 2018 आई थी अब जो गलतियां उन्हें 2018 में की है क्योंकि पैटन इस बर बदल चुका है पैटन मैं काफी चेंजेज जाये योपिएसी पैटन को फोलो किया गया गया इसा में फोलो किया जाता है कुछ हद तक फोलो किया जाता है तो आज हम देखेंगे कि हमें क्या-क्या पढ़ना चाहिए जो कि RS 2019 में ताकि हम प्री क्लियर कर जाएं RS का तो हम पहले देखते हैं सबसे पहले जैसे कि मैंने यह आप लिखा पहला पाइंट इंटरनेशनल यूज और करन्ट इवेंट्स जैसे कि हमने RS 2018 में देखा डोनल्ड ट्रम अन नोर्थ कोरिया के लीडर का एक कोशन सीदे सीदे international का आ गया था पाकिस्तान का एक judge के आया था जज के नाम से आया था पाकिस्तान के blind judge एक वो question से यह से आया था एक माला बार exercise नाम से भी आया था जो US, जापान और इंडिया की थी शायद से है ना एक वो आया था और भी questions थे जो की international news के cover हमें करने चाहिए तो हमें अब international news पर या international events पर हमको focus करना पड़ेगा क्योंकि international questions पर direct questions आ रहे हैं UPSC के level के questions आ रहे हैं तो इसलिए international events पढ़ने पढ़ेंगे तो इसके लिए क्या sources है में जो हमें उनका पढ़ना पढ़ेगा तो वो है Hindu, the Hindu वो तो ही है Indian Express newspaper और भी आज कल magazines आती हैं जैसे कि प्रतियोगी तदरपन होगी और और भी आप magazines और भी news की magazines आती है वो आप पकड़ सकते हैं परनोर्मा होगी या फिर आप और भी magazines रेफर कर सकते हैं अलग लग writers publications की आती हैं तो आप follow कर सकते हैं फिर हम उसके बाद देखते है national national events जो national events में इस बार काफी questions आगे जैसे महगाले वाला आगया था एक question महगाले मनिपूर वाला उसके बाद इंदू मलोत्तरा वाला question direct आगया था जजज़ वाला था तो इस हिसाब से national के भी ऐसे करके काफी questions आ रहे हैं तो हमें उनको इफूलो करना पड़ेगा तो एक बार इस पॉइंट को रास्तान आर्ट & कल्चर को छोड़के मैं इस देख economic survey पर आता हूं तो economic survey पर भी हमें focus करना पड़ेगा कोई 5-7 questions direct questions आते हैं ये तो हमेशा से आते हैं इसमें कोई changes नहीं है 2016 में भी आये थे ये उसी हिसाब से 2012 अठारा में भी ये question आये हैं तो हम अपने उमीद कर सकते हैं कि 2019 में भी ये question आएंगे इस बार quantity appitude की बात करें तो quantity appitude भी इस बार काफी moderate level था level easy तो नहीं था moderate था moderate इसलिए कि कैलकुलेटिव जादा था क्योंकि जो question से वो काफी कैलकुलेटिव थे तो उस बजहां से ये थोड़ा कैलकुलेटिव रहा अलाकि बच्चे कुछ थे मेरे फ्रेंट्स दुनोंने इस पे जहाद ध्यान नहीं दिया क्योंकि कि वो जानते थे वो सोचते थे कि ये पिछली बार की तरह ही आएगा easy होगा लेकिन थोड़ा कैलकुलेटिव आया इस पर तो ये quantity aptitude को भी थोड़ा सा seriously लेना पड़ेगा और रास्तान आर्ट करने में कुछ mistakes थी इसलिए वो तो वो उस वजहां से हो गया था बाकि English में में थे साथ से हो सही था तो इस हिसाथ से हमको देखना पड़ेगा और थोड़ा बोर्ड भी थोड़ा पहले लिनियंट था अब इस बार थोड़ी लिनियंस उनकी थोड़ी कम हुई है तो जैसे कि दो मंद्स लग गए थे रिजल्ट आने में दो मंद्स तो उदर लगा दी थे और कई लोगों से मैंने सुना था कि 2016 में 12 questions delete हो गए थे लेकिन 2018 में इस बार 44 जहांकि सुनने में आया थ था कि 44 questions पर objection लगाया गया लेकिन उसमें से एक भी delete नहीं किया गया तो जो leniency है बोड़ की आरपे थोड़ा strict हो गया है और pattern भी change हो गया है तो हमें थोड़ा सा seriously और preparation करने पड़ेगी तो यह था मेरा analysis आप सभी को मुझे लगता है कि अच्छा लगा होगा गर अच्छा ल लगे तो dislike कर दीजेगा और dislike क्यों किया तो आप बता दीजेगा comment में ताकि मैं अगली बार वो जो कमी है वो सुधार सकूं तो thank you